है आज हम आर्ची में टापिक नंबर तीश रा का सिक्षन जरना था इसमें से तीन सेक्षन हो चुका था जिसमें था रोंड 270 स्चु प्रग गज़ को संद और दूसरा था रोल्ड 1500 चैनल सेक्षन और था रोल्ड तेट सोला तीशन आप सबीन एसमें हम भी कि इसमें चोथा नमबर है मारी अथा फिक नॉर्रिंब की स Μीं सब्फिक नमब leaf टीशरे में चौथा इस्टी रोड्ट सब एक्रोफा है मैं कौर्ड रोल्ड इस्टील एंगल रोल्ड इस्टील एंगल रोल्ड इस्टील एंगल में भी तेन सेक्शन है रोल्ड इस्टिल एंगल में तेन सेक्षन पहला पहला सेक्षन है आई एस ए आई एस ए एनिकी इंडियन स्टांडर्ड एक्वल एंगल इंडियन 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 इंडिय इंगल, एकूवल, इंगल, आईस कोड, आईस, आईस, आईसे पान्सो पैचास. आईसे पान्सो पैचास. अई यसे पान सो पचास दूसरा आई यसे इंडियन इंडियन स्टेंडर्ड स्टेंडर्ड इंडियन स्टेंडर्ड अनिकुल अन इकुल अन इकुल एंगल अन इकुल एंगल आई यस ए आई यस ए चाई सो आई यसे चाजार चालिस शाठ चालिस तीसरा नमबर ISA Indian Indian Standard Standard ISA Indian Standard Standard Bulb Bulb Angle Bulb Angle Bulb Angle ISA Indian Standard Standard ISA ISBA Bulb Angle ISBA Indian Standard Bulb Angle Indian Standard Indian Standard Bulb Angle Bulb Angle Ismae Note Point Ismae Note Point Ismae Note Point Note Point Equal Angle Equal Angle Angle Equal Equal Angle Equal Angle Brother Indie Ismae Bud I Am I Next I Still Time लेक्स की लंबाई की लंबाई की लंबाई की लंबाई लेंध क्या होती है सेम लंबाई मतलब लेंध लंबाई सेम होती है क्या होती है सेम होती है तो इसमें टापिक नमबर तीसरे का है टापिक नमबर तीसरा इस्ट्रक्चरल एस्टील सेक्शन जिसमें चोथा नमबर था इसमें छा सेक्षन थे जिसमें तीन सेक्षन हो गया था चौथा सेक्षन है रोल्ड इस्टील इंगल रोल्ड इस्टील इंगल ISA इंडियन इस्टैंडर्ड इकुल इंगल इस्टैंडर्ड इकुल इंगल आई एस चाहजार चालेश आई एस बी ए इंडियन इस्टेंडर्ड बल्ब इंगल इंडियन इस्टेंडर्ड बल्ब इंगल इंडियन इस्टेंडर्ड बल्ब इंगल नोट इक्वल इंगल में जो इक्वल इंगल का डाइग्राम है यह क्या है equal angle का diagram यहां पर equal angle का diagram झेकड़ हूँ यह क्या है इक्वल इंगल कि क्या है इक्वल इंगल अब इसक्षुन बाहर बनता है इसकन का केंद्राव क्या होता है इक्वल इंकर का केंद्राव इक्वल होता है जैसे इसमें इंगल का डायगराम है इसमें नोटप 나ब में I.S.A. यानि कि 550 550 का मतलब इसमें है I.S.A. 550 यानि कि height और length जो यह height है और यह जो length है इसका यहीं मतलब है I.S.A. का मतलब है यानि कि height और length क्या होगा? सामान होगा height or length क्या होगा समान होगा height or length समान होगा इसका तो क्या है equal angle unequal angle का मतलब है is 60 और 50 यनि कि इसका height और length क्या होगा different होगा Indian standard bulb angle Indian standard bulb angle Indian standard bulb angle ISBA इसमें note point में यही है equal angle में जो equal angle है equal angle में इसके दोनों भुजाएं बहुत यनि कि लंबाई length क्या होती है same होती है equal angle में क्या होता है equal angle में दोनों क्या होती है दोनों भुजाएं सेम होती है हैं दोनों भुजाएं क्या होती है सेम होती है किसमें इक्वल एंगल अपनी इक्वल एंगल देख लें पचास-पचास अब अनिक्वल एंगल अन इक्वल एंगल इसमें क्या होती है दोनों भुजाएं सामान नहीं होती है इसमें दोनों भुजाएं क्या होती है डिफरेंट होती है इसमें दोनों भुजाएं क्या होती है डिफरेंट होती है और इसमें इक्वल एंगल में क्या था कि दोनों भुजाएं क्या होती है सेम होत अनिक्वल इंगल में इसकी दोनो भूजाएं इसकी दोनो भूजाएं दोनो भूजाएं आनिक्वात लेंथ यानिक्वात लेंथ की लंबाई की लंबाई की लंबाई यानि की लेंद्ध लंबाई लेंद्ध लंबाई लेंद्ध क्या होती है सेम नहीं होती नहीं होती है जैसे एक्जेंपल में आई यस ए साट चालेस आई यस ए साट क्छालेस इसमें क्या है इंगल है यह क्या है इंगल यह इंगल का डाइग्राम यह क्या है इंगल अब इसमें क्या होगा दुनों भुजाएं समान नहीं होंगी इसमें 40 और यह 60 हो चालिस का यह हैट इसका 60 आप कि इसमें मात्रक कुछ भी लगा सकती है यह में सेंटीमीटर किलो मेंटर का संटीमीटर किनिस में कि एक यह क्या है इंगल अब जैसे आपने पीछे देखा इंगल में भी यक्स यक्स क्या थे इसमें अच्छ था अब इसमें भी अच्छ होगा यह क्या है इंगल अभी इंगल इसमें क्या होगा केंद्राब इंगल के बाहर बनेगा केंद्राब इसका केंद्राब इंगल के बाहर बनेगा इंगल में क्या होता है इंगल सेक्षन में केंद्राप क्या होता है सेक्षन के बाहर बनता है तो यह क्या है यक्स एक्स और यह क्या है वाई वाई क्या है वाई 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 इसका लिन्थ यल्टू और इसका लिन्थ यल्वान क्या है इसका लेंद्द यल वान इसका लेंद्द यल टुल्टू अब इसमें क्या होगा यहां से लेकर चैनल के इसक्षं का शी वाई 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 जी वाई वाई पक्रम में से यह से यू यो यू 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 सिद्धा यू यू और इस एंगल से यहां से टच करते हुए इस में से, इंगल में से, इंगल में से टच करते हुए, केंद्राप से होते हुए, इस इंगल के टच करते हुए, यहां तक क्या है, वी, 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 क्या है, वी, वी, अब यहां से लेकर, यहां तक क्या है, एक्स क्या है एक्स सी एक्स एक्स सी एक्स एक्स क्या है सी एक्स एक्स अब नौट पॉइंट में इसमें क्या होगा नौट पॉइंट में इसमें भी लिख लो नौट पॉइंट में पॉइंट में इसमें होगा इकुल एंगल में इकुल एंगल में क्या होगा यह और एक्या होंगे समान होंगे इकूल एंगर एक्वाल क्या होगा एक्वाल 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 एक्व यक्स और CYY CYY क्या होंगे समान होंगे CXX और CYY समान होंगे क्या होंगे समान होंगे और इसमे आयंड आयंड लेंथ 1 और LENTH TO इसमें क्या होगा LENTH ONE बराबार LENTH YELLO बराबार LENTHYUSE LENTH YELLO और इसमें क्या होगा YAKS YAKS एंड य य य पास सिमेट्रिकल एक्स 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 ए क्या होगा symmetrical नहों करें वाई अच्छ पर symmetrical symmetric na होकर नहों तो यू यू एंड यू यू एंड बीवी आक्सिस बीवी आक्सिस को जो बीवी वाला अच्छ है को प्रधान अच्छ मानते हैं अगर यू वाई वाई और यक्स यक्स सेमेट्रिकल नहीं है सेमेट्रिकल नहीं है तो यह वाला अच्छ वाई वाई और एक्स बीवी वी वी तो इसमें क्या होगा इसे हम एक्सिस को प्रधान अच्छ मानते हैं यानि प्रेंसिपल अच्छ प्रधान अच्छ मानते है मानते हैं क्या होगा प्रधान अच्छ मानते हैं इंग्लिश में हो लिखना हो तो प्रेंसिपल प्रिंसिपल प्रिंग प्रिंस क्या? प्रिंसिपन अद स्माइश अगर इसमें यहक्स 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 ऐन्ड वाई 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 पस्पेमेटरिकल ना उता हो जब एंगर स्यमेटरिकल नहीं होता तो इसमें वाई वाई मांते हैं अब इसमें होगा पाँचवा नंबर रोल्ड इस टील ट्यूबस अब इसमें पाचवा एंगल हो गाँचवा स्टेल रोल्ड इस्टेल ट्यूबस पाँचवा सेक्षन रोल्ड इस्टील ट्यूपस अब इसमें पाँचवा होगा पाँचवा सेक्षन रोल्ड इस्टील ट्यूपस रोल्ड इस्टील ट्यूपस रोल्ड इस्टील ट्यूपस रोल्ड इस्टील ट्यूपस यह लिंध मेडियूंद हैवि सेक्षन होते हैं रोल्ड इस्टेल ट्यूप्स में ए ले ए ए ए ए ए रोल्ड इस्टेल ट्यूप्स ए लाइट मीडियां मीडियां लाइट मीडियां एंड हाइबी सिक्षन होते हैं हाइबी हाइबी है वी है वी सिक्षन हाइबी सिक्षन होते हैं हाइबी सिक्षन होते हैं हाई भी सेक्शन होते हैं और इसमें दूसरा पॉइंट एक कंप्रेशन मेंबर इसमेंबर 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 मिंबर टेंशन मिंबर के रूप में यूज होते हैं यूज होते हैं रोल्ड रोल्ड एस्टील ट्यूप्स में पहला पॉयंट ए ए लाइट मेडियम है भी है भी सेक्षन होते हैं और इसमें rolled steel section में एक compression member tension member के रूप में compression member और tension member के रूप में कौन सा angle use किया जाता है तो यह angle है rolled steel tubes rolled steel tubes एंगल का प्रयोग compression member में compression member में and tension member की रूप में प्रयोग होता है प्रयोग होता है अब इसमें छठा है rolled steel bars चाथा एंगर रोल्ड इस्टील रोल्ड इस्टील बार्स यानि की बार्स का मतलब च्छाड रोल्ड इस्टील बार्स यानि की च्छाड अब रोल्ड इस्टील इस्टील सेक्षन में भी दो प्रकार के सेक्षन है ruled steel section में कितने दो प्रकार के section पहला इंडियन standard round bars पहला इंडियन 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 इंडिय राउंड बार्ष राउंड बार्ष अब छठा नंबर में दूसरा दूसरा सेक्शन इन्डियन स्टेंडर्ड-स्क्वायर बार रांड बार और स्क्वायर बार तो इसमें क्या होगा इंडियन इस्टैनडर्ड इस्टैनडर्ड इसमें रंड़ बार knit इसक्वायर बर हो स्क्वायर और इसक्वायर बार इस्क्वायर इस्क्वायर बार्स रोल्ड इस्टील बार्स यानि की छड में दो प्रकार के सिक्षन है कितने दो प्रकार के सिक्षन पहला इंडियन इस्टैंडर्ड राउंड बार्स दूसरा इंडियन इस्टैंडर्ड इस्क्वायर इस्क्वायर बार इंडियन इस्टैंडर में साथवा सेक्षन डोल एस्टेल फ्लाइट रोल्ड मतलब छपटा सेक्षन डोल्ड इसका यूज लेसिंग बार रूल्ड इस्टील फ्लैट का लेसिंग बार में इनका यूज लेसिंग बार लेसिंग बार एंड लेसिंग बार एंड टेंशन मिंबर में किया जाता है कि टेंशन कि टेंशन कि टेंशन कि मिंबर कि टेंशन मिंबर में किया जाता है कि टेंशन मिंबर में किया जाता है यहीं क्या है फ्लैट सिक्सान फ्लैट सिक्सान इस टील की चप्टी पत्ती इस्टील की चप्टी कि चप्टी कि पट्टी कि पट्टी कि पट्टी कि क्या है पट्टी चप्टी पट्टी कि इसमें यही साथ प्रकार के सिक्षन थे यही साथ प्रकार के सिक्षन थे किसमें सेक्षन जब किसमें स्टार्ट हुआ था पॉइंट में में स्ट्रक्छल सेक्षे स्रिक्षन में यही साथ प्रक्रार के सेक्ष्न पांच वो स रोड़ इस्टिल ट्यूप्स हो गया और रोड़ का पर योग लाइट मीडियम के ड्याइबश सक्षन होते हैं और इसका यूज के कम्प्रेंशन compression member and tension member के रूप में यूज होते हैं जब rolled steel bars इस दो परकार के होते हैं पहला Indian standard round bar दूसरा Indian standard square bar फिनिश में 7 ऎदूरल इस्टिल para Mag大 उप्रियुज़ कहां करती हैं तो लेसिंग बार और तिंशन मेंबर में लेसिंग बार और तेंशन मेंबर में करते हैं फ्लैट का यूज सेक्शन का यूज लेसिंग बार और æफ्केसमें में अब इसमें अब क्या हो गया चैप्टर फर्स्ट वाला चैप्टर समाप्त हो गया आप सेकेंड़ चैप्टर कल कर दो